Hello Friends, A1 Basic Study Map का स्वागत है आज हम दोग देखेंगे चीन लगाना सिखेंगे ओके देखिए कोई भी जैसे की पलस इंटू माइनास क्या होता है पलस पलस माइनास क्या होता है तिस ट्राइब का हम लोग एक एगजामपल की साथ एके करके समझते जाते हैं देखिए सबसे first में है plus plus minus तो equal to क्या हो जागा equal to देखिए according to number करेगा कैसे देखिए example के तोर पे अगर यहां कलें 10 plus फिर minus 8 equal to क्या होगा तो देखिए plus into minus क्या हो जागा minus यहां into हो जागा तो यहां हम लोग लिखेंगे 8 minus देखिए यहां 10 हो जागा 10 यह नमर को यहां उतार दिए 10 minus 8 equal to हो जागा 2 इसी परकार देखिए आप ऐसे समझ सकते हैं कि यह सब को minus कर देंगे और जो बड़ा वला में जो sign रहेगा उसी को हम लोग यहां लिख देते हैं next example देखिए अगर यहां हम लोग लिखते हैं 2 plus minus 6 equal to क्या होगा तो देखिए तो यहां हम लोग लिख सकते हैं 2 फिर यहां minus हो जागा तो minus 6 equal to overall क्या हो जागा देखिए minus 4 आप यह से भी याद रख सकते हैं दोनों को minus कर देजे और जो बड़ा में जो sign है उसी को हम लोग लगा देते हैं जैसे बड़ा में 6 है बड़ा तो minus लगा देंगे इस दोनों में से बड़ा कौन है 8, 10 तो इसलिए हम लोग यहां positive लगा दिए चलिए next example देखते हैं example number 2 तो यह जो है plus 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 तो क्या हो जाएगा देखिए 10 plus 3 तो overall 3 इसी परकार 8 plus 4 equal to कतना हो जाएगा 12 इस तरह है simple है आसा करता हूँ यह आपको समझ में आया होगा next देखिए minus plus minus तो क्या हो जाएगा देखिए minus 20 plus minus 10 equal to क्या हो जाएगा equal to हो जाएगा minus 20 minus और plus क्या हो जाएगा minus 10 overall हो जाएगा minus 30 ओके यह आपका अंसर चलिए next example देखते हैं इसी में से देखिए इसी में अगर लिख देगे minus 8 plus minus 6 तो यह क्या हो जाएगा तो यह हम लोग लिख सकते हैं minus 8 फिर यहाँ क्या हो जाएगा minus 6 तो यह दोनों को minus करेंगे तो कितना हो जाएगा overall यह हो जाएगा minus 14 यह आपका अंसर चलिए next परपर्टी देखते हैं परपर्टी नंबर 4 अब देखिए next नियम है 4 plus into minus तो क्या हो जाएगा इसमें हम लोग लिख सकते हैं 8 into minus 6 तो overall इसको हम लोग लिख सकते हैं इसी परकार एक example और देखिए अबर यहां करते हैं 4 into minus 2 तो overall जागा है minus 8 next है 5 नंबर minus into plus तो overall क्या हो जाएगा minus 4 into 2 तो इसको हम into करेंगे तो 4 into 2 8 हो जाएगा और इसमें एक minus है तो minus लग जाएगा ओके देखिए उपर वाला में देखिए minus plus into minus था तो minus लग रहा था इसमें से एक भी minus रहेगा तो minus लग गएगा multiply में ठीक तीसी परकार देखिए minus into plus है तो minus लगएगा अब next सिखेंगा हम लोग minus into minus तो इसमें क्या हो जाता plus देखिए एक जामपल के तौर पे एट माइनस में है into minus 4 तो इसमें क्या लिखेंगे तो 8 फॉर जा 32 और यह minus minus हो क्या हो जाता है plus तो अभार वाल हम लोग लिख सकता है 32 आपका ही अंसर असर करता हूं यह आप लोगो समझ में आया होगा आया होगो तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें थैंक यू